हेलो, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे चैनल desimasalakhana में। आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए लाई हूँ बहुत ही टेस्टी सी caramel sewai. बहुत से लोग बनाते हैं, बहुत तरीके की बनती हैं, तो ऐसा नहीं है कि लोग एक दूसरे की चीटिंग करते हैं, लोग एक दूसरे से सीखते हैं और जो अच्छा लगता है थोड़ा-थोड़ा अपना थोड़ा उनका सीख कर ही बनाते हैं, कोई किसी की चीटिंग नहीं करता है। यहाँ पे मैंने एक लीटर ful fat milk लिया है, उसको बहुत अच्छे से बॉईल करना है, लगभग आधा हो जाएगा तब हम इसमें अपने sewai और dry fruits डालेंगे। दूसरी तरफ मैंने गैस पर पैन चढ़ा दिया है, उसमें मैं डेढ़ चम्मच देसी ghee डालूंगी। उसके बाद उसमें लगभग आधी से थोड़ी सी कम katori, मतलब आप वन फोर्थ katori sewai भूनेंगे। sewai को हम golden brown hone tak भूनेंगे, धीमी आंच पर ही भूनना है ताकि हमारी sewai जले नहीं। अगर आप फ्लेम हाई रखेंगे भूनेंगे वो तो गोल्डन ब्राउन तो हो जाएंगी, पर उसमें सौंधापन नहीं आएगा, वो उतनी डिलीशियस उतनी टेस्टी सी नहीं लगेंगी। तो इसे हम बहुत धीमे आंच पर ही भूनेंगे। धीमे आंच में भूनने पर बहुत अच्छी स्मेल आती है, बहुत सौंधापन आता है। उसके बाद बची हुई sewai जो हमारी जब भुन जाएगी तो हम उसे निकाल लेंगे। उसके बाद हम उसमें अपने कटे हुए dry fruits भी भूनेंगे। यहाँ पे देखिए बहुत अच्छे से इसका कलर आ रहा है। इस sewai को भूनने में एक से डेढ़ मिनट का टाइम लगता है। उतनी देर में ये मीडियम फ्लेम पे भूनती रहती है। यहाँ पे sewai निकाल लेंगे। उसके बाद हम इसमें अपने dry fruits डालेंगे। मैंने थोड़े काजू और बादाम लिए हैं, उनको बहुत अच्छे से फाइन चॉप कर लिया है। आप क्रश करके भी डाल सकते हो, आप मोटा करके भी डाल सकते हो, या बहुत से लोग जिनको खुद dry fruits नहीं पसंद होते या जिनके घर में बच्चे dry fruits खाना पसंद नहीं करते हैं, वो पीस कर भी डाल सकते हैं। फ्लेवर और टेस्ट बहुत अच्छा आता है। यहाँ पे देखिए अब मैंने कटे हुए dry fruits डाल दिए हैं, उनको अच्छे से भूनना है। इनको गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ थोड़ी देर के लिए भूनना है, तीस से चालीस सेकेंड मीडियम फ्लेम पे ही भूनेंगे हम। अच्छे से भून जाएंगे। उसके बाद हम इसमें अपना कैरमल बनाएंगे। लगातार चलाते हुए ही भूनना है, रुकना नहीं है, चलाते ही रहना है, वरना एक तरफ से ये जल जाएंगे। यहाँ पे मैंने dry fruits भून लिए हैं, अब इसको हम निकाल लेते हैं। जिस पैन में sewai भूनी थी और dry fruits भूने थे, उसी पैन में आधी katori मैंने यहाँ पे शक्कर ली हुई है। उसमें एक चम्मच के आसपास हम पानी डालेंगे। एक चम्मच से ना कम रखना है ना ज़्यादा रखना है, बस एक चम्मच के करीब ही पानी हमें डालना है। यहाँ पे देखिए लिया हुआ है। अब हम इसे बिल्कुल धीमी फ्लेम पर हम पकाते रहेंगे और ये डेढ़ से दो ढाई मिनट में बहुत अच्छे से कैरमल बन के तैयार हो जाएगा। इस, इसको भी हमें कंटिन्यू से ऐसे ही चलाते रहना है। आप बीच बीच में रुक भी सकते हैं। ये यहाँ नॉन स्टिक पैन का इस्तेमाल किया है मैंने, इसलिए इतनी कोई दिक्कत नहीं आएगी कि ये जल जाएगा। और लो फ्लेम पे ही हम इसे पका रहे हैं। ज़्यादा हमें इसलिए चलाना होता है कि कहीं इसमें कोई लम्प्स ना पड़ जाए। देखिए बहुत अच्छे से चलता जा रहा है, इसमें झाग बनने लगा है। बहुत से लोग थोड़ा सा सोडा भी इस्तेमाल करते हैं, पर यहाँ मैंने ऐसा कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया है। बहुत ही इजी रेसिपी है, बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है। आप भी प्लीज़ ज़रूर बनाइएगा, अच्छी लगेगी। यहाँ देखिए बबल्स आने लगे हैं थोड़े थोड़े से। अब मैंने दूध हमारा बहुत अच्छे से बॉईल हो गया था, ये थ्री फोर्थ रह गया था, एक लीटर लिया था मैंने, ये सेवन फिफ्टी एम एल के करीब रह गया था। उसके बाद उसमें मैंने sewai डाल दी है। पाँच से दस मिनट हम इसको भी ऐसे ही भूनेंगे। जब sewai अच्छे से फूल जाएगी और बहुत अच्छे से पक जाएगी तब हम इसमें आगे के अपना सामग्री डालेंगे। यहाँ पे मैंने कैरेमल हमारा बन गया था, उसमें आधी katori pani डाला है और बहुत अच्छे से इसको लगातार चलाते हुए मिलाना है ताकि ये पतला हो जाए और इसमें लंप ना पड़े और ज़्यादा ठीक सा ना हो जाए। वैसे वो चाशनी जैसा जम जाता है तो वो नहीं जमेगा। इसे आप लगातार चलाते हुए पानी मिलाएंगे। हल्का सा बॉईल पानी लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठंडा पानी नहीं डालें तो बेहतर होगा। हमारा कैरमल बनके अच्छे से तैयार हो गया है। अब हम इसमें dry fruits मिलाएंगे। हमारी जो sewai है उसमें हम अपने dry fruits मिलाएंगे। sewai डाले हुए हमें यहाँ पे पाँच मिनट के करीब हो गया था। अब हम इसमें अपने dry fruits डाल दिए हैं। dry fruits डालने के बाद इसमें मैं डालूंगी condensed milk। आधी katori के करीब मैंने condensed milk का इस्तेमाल किया था क्योंकि कैरमल बनाया था। ये देखिए condensed milk डाल दिया है, तो इसलिए मैंने कैरमल भी बनाया है और condensed milk भी डाला है, इसलिए मैंने ऊपर से शक्कर का इस्तेमाल नहीं किया है। अब इसमें हम कैरमल डाल देंगे। बस एक बात का ख्याल रखना है, कैरमल डालते समय भी हमें इसे लगातार ही चलाते रहना है। अगर आपके पास condensed milk नहीं है तो कोई बात नहीं, घर में मिठाइयाँ अक्सर बच जाती हैं। अगर आपके पास कोई मिठाई है, बस वो रस वाली मिठाई ना हो, सूखी कोई भी मिठाई है तो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा फ्लेवर, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। condensed milk और कैरेमल डालने के बाद मैंने इसे तीन से चार मिनट के लिए पकाया।
sewai बन के तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एंजॉय बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। रूम टेम्परेचर पे ठंडा कीजिए, फ्रिज में रखिए, थोड़ी सी थिक और हो जाएगी तब इसे खाइए। चैनल को लाइक, शेयर एंड subscribe कीजिए। Thank you for watching.